दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है प्रजापती निउस में दोस्तों रेलवे में यात्रा तो हम सभी गरते हैं लेकिन कि आपको रेलवे यात्रा के दौरान इस्तमाल किये जाने वाले उन स्मार्ट हैक्स के बारे में पता है जबकि यातरा को और भी ज़ादा मज़ेदार बना देंगे या फिर कि आप जानते हैं कि रेलवे यातरा के दौरान वो कौन से चीज़े हैं जो आपको मुसीबत में डाल सकती हैं और ट्रेन टिकेट की बुकिंग के टाइम पर वो कौन से गलती हैं जिने आपको कभी नहीं करना चाहिए ऐसे में दोस्तों तयार हो जाईए क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं यानि आपको दोस्त विशाल प्रजापती आपको रेलवे यातरा के दौरान की जाने वाले कुछ खास चीज़ों के पारे में बताने वाला हूं जिने करके आप अपनी यातरा को सुख़द बना सकते हैं और अगर आप रेल यातरा के दौरान किसी मुसीबत में नहीं पढ़ना चाहते हैं तब तो ये वीडियो जरूर देखिए लेकिन हाँ वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी से रिक्वेस्ट है वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और साइड में पैल आइकोन भी दिख रहा होगा उस पर भी क्लिक कर लें ताकि आपको वीडियो मिले सबसे पहले सबसे पहले चीज अगर आप IRCTC Pantry के साथ भूजन का ओर्डर देते हैं तो बस उन्हें IRCTC Wage या फिर Non-Wage Plate का ओर्डर दे आपको जानकर हैरानी होगी ऐसा बोलने से आपको 120 रुपे में मिलने वाली प्लेट आदे दाम में मिल सकती है और अगर Pantry Boy आपको देने से मना करता है तो आप उसका नाम पूछिए वो समझ जाएगा कि आपको रेलवे के सारे राज पता हैं और हमेशा अपना Final Bill मांगे ताकि आपको पता चल सके कि वो आपसे कितने पैसे चार्ज कर रहा है अगर वो आपसे जादा पैसे चार्ज करता है तो आप तुरंट उसके खिलाफ एक्शन ले ले ट्रेन में जब कभी भी आप पानी खरीदे तो उसकी क्वालिटी देख ले और उसका दाम भी चक कर ले अगर आप एक साथ दो बोतल खरीदें तो आप तीस रुपे में भी उसके खरीद सकते हैं क्योंकि कई बार दो बोतल खरीदने पर लोग तीस रुपे दे देते हैं और दोबारा कोई उनसे पैसे नहीं मांगता लेकिन अगर आप एक बोतल खरीदेंगे तो आपसे 20 रुपे मांगे जाएंगे वैसे तो कोशिश करें कि आप पानी अपना घर से लेकर चलें और अगर जरूरत पड़ती है तो खरीदें लेकिन ट्रेन में आने वाले पानी को पीने की गलती कभी ना करें क्योंकि वो बहुती ज़्यादा गंदा होता है अगर आप स्लीपर कोच में यातरा करें तो सुबह का इंतजार करें ताकि आप AC कोच पर ट्वालेट का इस्तमाल कर सकें क्योंकि वहां का ट्वालेट सासुतरा होता है और अगर आप अपने train ticket की booking कर रहे हैं तो हमीशा उपर वाली birth लेनी की कोशिश करें ताकि आप अपनी मर्जी के हिसाब से उठ और बैठ सकते हैं वरना middle और lower birth में तो लोग आदा time seat को ही उपर नीचे करते रह जाते हैं टिकेट बुक करते हैं टाइम आप जहां जाना चाहते हैं वहां की ticket आपको उपलब्द नहीं हो रही है तो कोई बात नहीं उसके एक या दू स्टेशन आगे की ticket बुक कर लें इससे भले ही आपको पैसे जादा दने पड़ सकते हैं लेकिन आपको seat मिलने की संभावना बढ़ जाती है अगर आप ट्रेन में बैट गए हैं तो जाहिर सी बात है आपको अपने entertainment के लिए फोन को चार्ज करने की जरूरत पड़ेगी लेकिन फोन को कभी भी direct charging पर ना लगाएं हमेशा पावर बैंक के जरी अपना फोन चार्ज करें क्योंकि ट्रेन के अंदर जो बोर्ड लगे होते हैं उसमें शायद किसी ने hacking के चिप लगा रखी होती है जी हाँ जमाना बदल चुका है कब क्या हो जाए कोई भरोसा नहीं इसलिए आपको सावधान रहना बहुत जरूरी है बाकि ये सारी चीज़ें आपके बड़े बज़र्ग भी आपसे कहते हैं कि किसी अंजान विक्ती से पानी या फिर खाने के वस्तू ना लें बहुत जल्दी किसी पर भरोसा ना करें अपने सामान को अपने साथ चैन से बांध कर रखें और हमेशा कोशिश करें सफर के दोरान कम सामान लेकर जाएं ताकि आपको उनकी देखबाल करने में ज़्यादा तकलीफ नओ लेकिन अगर ये सारी चीज़ें करने के बावजू ट्रेन के अंदर चोरी छेड़ चार सामान छूड जाना या किसी अन्य सुरक्षा से जोड़ी साहता की जरूरत पड़ती है तो आप रेलवे सुरक्षा बल 182 ता जीर पी नंबर 15-12 के जरिये मदद मांग सकते हैं और अगर रेलवे में किसी मेडिकल की या फिर साफसफाई की जरूरत पड़ी हो तो आप 138 नंबर का इस्तमाल कर सकते हैं अगर आप उत्तर भारत में कही यात्रा कर रहे हैं तो हमेशा टेयर 3 AC या फिर स्लिपर कोच का विकल्प चुनें क्योंकि उसमें कम से कम आपको शांती पूरो को वातावरन मिलेगा जनरल डब्बे में तो आपके पैर रखने की भी जगह नहीं है लोग जमीन पर ही बिस्तर लगा कर सूजाते हैं और कई बार तो इससे भी खराब हालात देखने को मिलते हैं वाश रूम का दो पूछे ही मत इस्तेमाल करने से पहले सौ बार सोचना पड़ता है और ये सब कुछ त्योहार के टाइम पर कुछ ज़्यादे देखने को मिलता है इसलिए जब कभी भी त्योहार के समय कहीं जाएं तो हमेशा अपनी सीट रिजर उकर के रखें सोते समय अपना बैग अपने साथ ही रखें और उसके उपर सर रख कर ही सोएं या फिर हमेशा उस पर अपनी नजरे गड़ाये रखें अगर आपके पास बहुत ज़्यादा सामान है तो उसे एक बड़े बैग में ले जाने ही कोशिश कर रहें जिसे एक बार में आप कहीं भी ले जा सकते हैं क्योंकि बहुत सारे सामान को एक एक करके ट्रेन से उतारना कई बार मुश्किल हो जाता है खास करके तब जब आप जनरल बोगी में सफर कर रहे हों अगर आप बच्चों के साथ यातरा कर रहे हो तो आपको हावडा, नई दिल्ली, दिन दियाल उपाद्या, नगर जैसे भीड भाड भरे स्टेशनों से सावधान रहना होगा भीड आपके बच्चों को आपसे अलग कर सकती है, जिसकी वज़े से आपको काफी समस्या जहिलनी पड़ेगी इसलिए जहां कहीं भी भीड हो, वहाँ अपने बच्चों को अपने पास रखें और ट्रेन में तो वैसे भी छोटे बच्चों पर कुछ खास ख्याल रखना पड़ता है क्योंकि जमाना खराब है और किसी का भरोसा नहीं किया जा सकता ट्रेन की खिड़की से चाई या फिर काफी कभी ना खरीदे, क्योंकि वह बहुत ज़दा खराब होती है और अगर ट्रेन अचानक से चल गई तो गरम चाय या काफी की वज़े से आपको नुकसान में हो सकता है यदि आप किसी के साथ अपनी सीटों का आदान प्रदान कर रहे हैं तो इससे पहले आप कारण पूछें हो सकता है सीट खराब है या पडोसी अच्छा नहीं है या फिर वो परिवार या दोस्त के साथ हो सकते हैं इसलिए उनसे सीट की अदला बदली करने से पहले ये जरूर पूछ ले कि वो कौन से स्टेशन पर उतर रहे हैं क्योंकि हो सकता है उस स्टेशन के बाद अगला मालिक सीट चाहता हो और अगर आपने अपनी सीट दे दी और उसकी सीट पर जाकर सो गए तो जो नया सीट का मालिक होगा वो आपको उठने के लिए कहेगा जिससे आपकी नीन खराब हो जाएगी इसलिए इस तरह के फैसले लेने से पहले काफी सोच विचार लें सोने से याद आया जब ट्रेन आपकी फाइनल डेस्टिनेशन पर पहुंचने वाली हो तो उससे एग घंटा पहले उठकर बैड़ जाएं ताकि आपका स्टेशन मिस नहूँ और हाँ ट्रेन में सफर के दौरान गलती से भी चैन पुलिंग ना करें अगर आउशकता पड़ती है तब ही इसका इस्तेमाल करें लेकिन किसी भी आलतु फालतु काम के लिए अगर आप ऐसा करेंगे तो पलिस आपको जेल में भी बंद कर सकती है और सबसे अहम बात अगर आप ट्रेन में सफर कर रहे हैं तो बिना टिकेट के कभी भी ट्रेन में सफर ना करें वरना आप मुझीबत में पड़ सकते हैं उम्मीद है वीडियो से आपको काफी कुछ जानने को मिला होगा बाकी आपका वीडियो पर क्या कहना है कॉमेंट में जरूर बताईए और इसी तरह की वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और हाँ हम फिर मिलेंगे नए वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत